आरू खान कहता है, चुनाव के टाइम ये पार्टियां ये नेता वोट मांगने आएंगे, कोई जाती के नाम पे वोट मांगेगा, कोई धरम के नाम पे वोट मांगेगा, जाती और धरम के नाम पे वोट मत देना, जो वोट मांगने आए, उससे पूछना, हमारे बच्चों क कोई बिमार होगा तो उसके इलाज के लिए क्या करोगे अपने साथ एक जवान आदमी ले जा सकता है उसका भी फ्री है तो इस से इस बहाने जवान का जवान लोग है वो भी जा सकते हैं अभी एक पिक्चर आईए शारुक खान की कौनजी पिक्चर है देखी किस-किस ने दे लोग है जिन्होंने नहीं देखी वो भी देख लेना बड़ी अच्छी पिक्चर है अपने साथ एक जवान आदमी ले जा सकता है उसका भी फ्री है तो इस से इस बहाने जवान का जवान लोग है वो भी जा सकते हैं तो लाइन बड़ी लंबी है आप भी अपना लाइन में वेबसाइट के उपर रेजिस्ट्रेशन होता है रेजिस्ट्रेशन करा लो अभी एक पिक्चर आई है शारुक खान की कौन जी पिक्चर है देखी किस-किस ने देख ली उसमें एक डायलोग है जिन्नोंने नहीं देखी ये पार्टियां ये नेता वोट मांगने आएंगे कोई जाती के नाम पे वोट मांगेगा कोई धरम के नाम पे वोट मांगेगा जाती और धरम के नाम पे वोट मत देना जो वोट मांगने आए उससे पूछना हमारे बच्चों के लिए परिवार में कोई बिमार होगा तो उसके इलाज के लिए किया करोगे कहता है की नहीं कहता है शारुक खान सही कहता है की गलत कहता है केवल आम आदमी पारटी है जोकि लोगों के शिक्षा के लिए और स्वास्त के लिए इंतिजाम कर रही है 75 साल उठाके देख लो आज आजादी के 76 साल हो गए एक भी पार्टी या दिनी आती मेरे को जिसने कभी आके आपको कहाओ कि मैं आपके बच्चों के लिए स्कूल बनवा दूँगा इसलिए वोट दे देना किसी ने कहाओ मैं आपके इनाल्ज के लिए अस्पिताल मोहला क्लिनिक बना दूँगा वोट दे देना हम राजनीती में वोट मांगने नहीं आए हम राजनीती में चुनाव जीतने नहीं आए हम राजनीती में देश बनाने आये हैं, जनता की सेवा करने के लिए आये हैं, मेरी जिन्दिगी का एक ही सपना है, कि मेरे जीते जी भारत दुनिया का नंबर वन देश बनना चाहिए, और वो तभी बनेगा जब देश का हर बच्चा अच्छी पढ़ाई कर सकेगा, वो तभी बनेगा, जब देश की सारी सडकें, सारी बिजली, पानी, इसका इंतजाम करना पड़ेगा, केवल भाषन बाजी से नहीं होगा, मेहनत करनी पड़ेगी, पैसा है, जो कहते हैं न, सरकार में पैसा नहीं है, पैसा है, पैसे की बिलकुल कमी नहीं है, चोरी बंद हो जाए न